नमस्कार दोस्तों, आपके अपने चैनल Teacher Job Sunil में दोबारा आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, दोबारा से मैं आपके सामने कुछ लेटेस्ट टीचिंग और नॉन टीचिंग वैकेंसी लेकर के आया हूं और ये जो वैकेंसी आई हुई है डीएवी पब्लिक स्कूल से आई हुई है। तो इस वैकेंसीज के डिटेल्स देखने के लिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो लेटेस्ट प्राइवेट गवर्नमेंट हर एक छोटी बड़ी टीचिंग वैकेंसी के अपडेट रोजाना सबसे पहले पाने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को भी दबा लें। वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा उन लोगों को शेयर करें जिनको इस तरह की जॉब की रिक्वायरमेंट है या जो बीएड कर चुके हैं। तो चलिए इस वैकेंसीज के डिटेल्स हम जानते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो वैकेंसी आई हुई है DAV public school Singrauli Madhya Pradesh से आई हुई है और MP जोन की वैकेंसी है दोस्तों। तो वैकेंसीज के डिटेल्स आप नोटिस बोर्ड वाले ऑप्शन पे यहाँ पे देख पाएंगे। आठ चार दो हज़ार चौबीस की वैकेंसी है, या फिर जो है नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे और व्यू ऑल पे आपको क्लिक करना है। तो चलिए हम व्यू ऑल पे क्लिक करके नेक्स्ट पेज की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। तो जैसे ही नेक्स्ट पेज आपका ओपन होगा इस तरह का पेज आ जाएगा। अब आपको जो है यहाँ पे DAV recruitment फॉर्म वाले पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही एप्लीकेशन फॉर्म ओपन हो जाएगा। तो चलिए हम क्लिक करके एप्लीकेशन फॉर्म कैसे फिल करना है वो देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो वैकेंसी आई हुई है DAV institutions MP zone D की वैकेंसी है। इस फॉर्म को जो है CBT 2024 second phase application form है और ओनली सीबीटी क्वालिफाइड कैंडिडेट जो है वही इस फॉर्म को फिल करेंगे। तो फिल कैसे करना है वो हम देख लेते हैं। यहाँ आपका ईमेल आईडी शो करेगा, नीचे की तरफ आना है, यहाँ आपको अपना ईमेल आईडी लिख देना है, यहाँ अपना नाम देना है, यहाँ पे आपको जो सीबीटी एग्ज़ाम दिए हैं उसका रोल नंबर देना है, यहाँ डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ सेलेक्ट कर लेनी है दोस्तों इस तरह से। इसके अलावा जो है यहाँ परमानेंट एड्रेस आपको देनी है, यहाँ पे कॉन्टैक्ट नंबर अगर व्हाट्सअप चलाते हैं तो उनका नंबर दे दें। यहाँ पे दोबारा से आप अपना ईमेल आईडी देंगे। इसके अलावा हाईएस्ट क्वालिफिकेशन जैसे आपका एमए बीएड है तो आप एमए बीएड या फिर एमएससी बीएड आप लिख सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे जो है आप उसके बाद जो है यहाँ पे आप बीएड है या नहीं है एस या नो पे आपको क्लिक कर देनी है। इसके अलावा जो है यहाँ post applied for mention subject level, यानी आप pgt अप्लाई करते हैं तो pgt इंग्लिश, मान लीजिए हिंदी करते हैं तो हिंदी लिखेंगे। इसके अलावा नीचे की तरफ आप आएंगे और आपको जिस स्कूल में ज्वाइन करना है यहाँ आप स्कूल का प्रेफरेंस देंगे। तो यहाँ पे देख लें one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve, twelve school है। आप यहाँ सारे स्कूल का नाम वन बाय वन देख लें दोस्तों। जो भी आप सेलेक्ट करना चाहते हैं वहाँ पे आप फर्स्ट ऑप्शन में एक स्कूल सेलेक्ट करेंगे, सेकंड ऑप्शन में आपको कोई दूसरा स्कूल सेलेक्ट करना होगा। उसके अलावा यहाँ पे दिया है can join any other DAV public school in MP zone D, यानी MP जोन डी में ये दो प्रेफरेंस दिए हैं। इसके अलावा अगर आपको कोई दूसरा स्कूल में जॉब होती है तो आप क्या ज्वाइन करने करेंगे, तो येस पे करना है अगर करना चाहते हैं तो, या फिर नहीं करना चाहते हैं तो नो पे करेंगे। इसके अलावा यहाँ पे आप देख लें, upload provisional eligibility card, PEC card, ID proof, Aadhaar card और voter card, qualification certificate in single PDF, यानी सारा डॉक्यूमेंट को जो है आप सिंगल पीडीएफ में बनाएंगे और उसको यहाँ पे ऐड वाले ऑप्शन पे आपको सेलेक्ट करके अपलोड कर देनी है। उसके बाद जो है सबमिट कर दीजिए, फाइनल सबमिशन आपका हो जाएगा। अगर कोई मिस्टेक होता है तो क्लियर फॉर्म पे क्लिक करके आप दोबारा से फिल कर सकते हैं। तो अच्छी वैकेंसी आप फिल करिए। कोई डाउट होता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।